आज मैं जिस मंदिर पर जा रहा हूं, मुझे नहीं पता था कि यहाँ मैं कुछ ऐसा देखने वाला हूं जो शायद मैं कभी ना भुला पाऊं। और मैं पहुंच जाता हूं 1400 साल पुराने एक ऐसे मंदिर पर जहां मैंने एक दो तीन दस नहीं बल्कि 200 से भी ज़्यादा छोटे छोटे shivling देखे। 25 एकड़ की इस भूमि पर मुझे हर कदम पर एक shivling देखने को मिल रहा था। मैं कंफ्यूज था कि इतने सारे मंदिरों में मैं बटेश्वर महादेव को कहाँ पर ढूंढूं। उसी बीच मेरी मुलाकात होती है बजरंग बली से और उनका आशीर्वाद लेकर मैं आगे बढ़ता हूँ और काफ़ी घूमने फिरने के बाद मैं बटेश्वर महादेव के मंदिर पहुंच जाता हूं। मैं हैरान था कि एक ही जगह पर एक ही जैसे दिखने वाली इतनी सारी शिवलिंगों को क्या सोचकर और क्यों बनाया गया था। जब मैंने इतिहास के पन्नों में यहाँ की जानकारियाँ निकाली तो मुझे पता लगा कि छठवीं से नौवीं शताब्दी के बीच गुर्जर राजवंश के शासनकाल में इन मंदिरों को बनाया गया था, जो तेरहवीं शताब्दी के आते आते लगभग खंडर में तब्दील हो गए। लेकिन ये आज तक स्पष्ट नहीं हुआ कि ये भूकंप से हुए हैं या किसी मुस्लिम आक्रमणकारियों द्वारा नष्ट किया गया।